सर्वमांगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय माता दी। बहुत स्वागत है आपका। अभी आप देख रहे हैं राशिफल पंचांग, कर्क दैनिक राशिफल 23 और 24 दिसंबर 2022। कर्क राशि वालों के लिए ये दो दिन रहेंगे शानदार। कर्क राशि वालों, एक तरफ आर्थिक स्थिति में बदलाव देखने को मिलेगा, वहीं दूसरी तरफ खर्च में भी वृद्धि देखने को मिल सकती है। कर्क राशि वालों नौकरी व्यापार में सफलता हासिल कर सकेंगे, जिससे आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और साथ ही काम पर पूरा फोकस्ड आप बनाए रखेंगे। कहीं धन निवेश करना चाहते हैं तो समय अनुकूल है, अच्छा लाभ आपको मिल सकता है। गृहस्थ जीवन आपका सुखमय रहेगा और महत्वपूर्ण कार्यों को समय पर पूरे पूरा करने का आप प्रयास करेंगे। छात्रों के लिए भी समय बहुत ही अनुकूल रहने वाला है। अपने मन में किसी भी प्रकार का नकारात्मक विचार बिल्कुल भी ना आने दें और कोई भी कागजी कामों में डॉक्यूमेंट साइन करते समय बहुत ही सावधानी रखें। विस्तार से राशिफल जानने से पहले जानते हैं इन दो दिनों के दैनिक पंचांग के बारे में। 23 दिसंबर शुक्रवार का दिन है। पौष माह कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि रहेगी। नक्षत्र होगा मूल। गंड नामक योग बन रहा है। चंद्रमा और सूर्य धनु राशि में गोचर करेंगे। अभिजीत मुहूर्त का समय दोपहर 12 बजे से लेकर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से लेकर ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। 24 दिसंबर वही शनिवार का दिन है। पौष माह शुक्ल पक्ष प्रारंभ हो जाएगा। प्रतिपदा तिथि रहेगी। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र होगा। वृद्धि नामक योग बन रहा है और अभिजीत मुहूर्त है सुबह 12 बजे से लेकर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक। पूरे दिन त्रिपुष्कर योग बना रहेगा। साथ ही राहु काल का समय सुबह नौ बजकर छियालीस मिनट से लेकर ग्यारह बजकर तीन मिनट तक रहेगा। कर्क राशि वालों, राहु काल के समय कोई भी नया शुभ कार्य ना करें, कार्य में विघ्न आ सकती है। तो चलिए बात करते हैं राशिफल की। कर्क राशि वालों, ये दो दिन उत्तम परिणाम लेकर आने वाला है। घर परिवार में अपनी जिम्मेदारियों को अच्छी तरह आप निभाएंगे और निर्णय लेने की क्षमता से आपको लाभ होगा। वाहन चलाते समय सावधान रहें। निवेश आपको अच्छा लाभ देगा। साथ ही परिवार में किसी प्रकार का कलह यदि चल रहा है, वाद विवाद चल रहा है, तो वह इन दो दिनों में दूर हो सकता है। साथ ही कागजी कामों में बहुत ही सावधानी रखें। डॉक्यूमेंट साइन करते समय बहुत ही सावधान रहें। बिजनेस में लाभ हो सकता है। साथ ही इन दो दिनों में आर्थिक स्थिति में आपकी मजबूती आएगी। बिजनेस में आपका लाभ होगा, आय बढ़ेगा। साथ ही कर्क राशि वालों के लिए घर में खुशी का वातावरण रहेगा। जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा और रिश्तों में घनिष्ठता आएगी। और साथ ही इन दो दिनों में कर्क राशि वालों कोई भी आपके महत्वपूर्ण कार्य समय पर पूरे होंगे। साथ ही मित्रों का सहयोग आपको मिलेगा। छात्रों के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। साथ ही आर्थिक क्षेत्र में नई सोच से आप आगे बढ़ेंगे। रच-, रचनात्मक कार्यों में आप जुड़ेंगे और साथ ही बड़ों की सलाह आपको लाभ देगा।
भाग्यांक आपके लिए चार और भाग्यशाली रंग आपके लिए भूरा है। कर्क राशि वालों, इन दो दिनों में घर में जो पारिवारिक जो उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा था, जो कलह देखने को मिल रहा था, उससे अब आपको छुटकारा मिलेगा। संपत्ति से जुड़ा कोई कार्य आपका अटका पड़ा था तो वह भी उसका समाधान होगा और नई ऊर्जा के साथ आप सभी कार्यों को पूरा कर सकेंगे। कर्क राशि वालों, इन दो दिनों में बड़ों की बातें आप ध्यान से सुने, उनकी सलाह को माने तो इससे आपको लाभ होगा। आज के लिए बस इतना ही। आशा करते हैं आप कमेंट करेंगे, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपसे विदा लेते हैं, अगले राशिफल में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए आज्ञा दें, आपका दिन शुभ हो। जय श्री राम, जय हनुमान।